Hello and welcome to our YouTube channel, मैं मनू कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों स्टार्ट करते हैं step by step लोगों के बारे में बात करने से कि उनकी brain में आखिर चल क्या रहा है Let's start with Deepak कई लोगों को ऐसा लग रहा था starting मैं जैसा मुझे भी लग रहा था आज के task के अंदर अगर अपन देखते हैं तो one-sidedly Deepak ने हर चीज को करके दिखाया हर task में सबसे पहले पहुचा, back सबसे पहले उठाये, dedicatedly खड़ा रहा dedication और हर चीज उसके अंदर बहुच ज़दा दिखी कि वो खड़ा था, हर चीज के लिए वो effort कर रहा था जब task start हुआ, बिग बॉस ने task की चिटी दी, करनवीर ने task की चिटी समझाई और वहीं से शुरू हो गया दीपक का game, दीपक ने अपनी सारी team को बोला ऐसे से करके ऐसे से करेंगे, अब वो दीपक की team actually, जिसको पहले lead करता था रॉमिल, अब वो team दीपक की हो चुकी है, और उसके अंदर एक नया item केवी आ चुका है मतलब रॉमिल का replacement बने हैं यहाँ पर केवी और रॉहित, और देखा जाए तो जैसा मैंने कल भी का था में एक बार फिर कह रहा हूँ, कि गंदा कितना भी कर रहे हो, बुरा कितना भी कर रहे हो चाहे के भी गलत चीज को support कर रहा हो, मगर देखो एक तरफा यह पूरी की पूरी team जीतती भी नजर आती है यानि सुर्भी और दीपक, तो ऐसे pillars थे, रॉमिल के, जो पूरे game को twist और turn दे करके बैठे थे बट वो खेल उसकी shade में रहते हैं, यानि वो रॉमिल की shade में खेल रहते हैं बट अल्टिमेटली boss task को जीत रही है, चारों बार दीपक गया और चारों बार दीपक ने, पहला bag फेका, स्कूल की seat पे सबसे पहले बैठा रॉमिल ने सुर्बी से जिस तरह से bag चीना, वो बहुत ज़दा मुझे बुरा लगा बिकाज उसको लगा मेरा bag लेकर के, दीपक पहले से भाग चुका है, तो उसने कुछ ना कुछ करने के लिए उससे bag चीना, वो हरकत उसकी गलप थी हाँ, उसके आगे पीछे कहीं पर भी सुर्बी ने कुछ सही नहीं किया, उसके आगे पीछे कहीं पर भी दीपक ने और कुछ सही नहीं किया, बट ये चीज बहुत डिसपॉंटेट थी एक और बात करते हैं, disappointment से शुरू करते हैं, हमको सोमी के बारे में क्या-क्या दिखाया दोस्तों हमको सोमी के बारे में दिखाया गया, कि सोमी ने जसलीन को एक बहुत गंदा word बोला उसने ये कहा, कि अब एक चला गया तर इसको दूसरा चाहिए कोई, जबकि हमें कल भी ये दिखाया गया सोमी केवी को बोल रही थी, कि ये जसलीन आजकल रॉमिल के साथ बैठती है, वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, उसके साथ टाइम स्पेंड करने की कोशिश करती है लोगों की लड़ाई का फायदा उठाते हैं, यहां पे लोग ऐसे हैं, वैसे हैं, यह वो है, चलो ठीक है आज उसने जो इतना गंदा वर्ड उसको बोला, कि चाहिए तिरको वो चला गया तो अब देखो ये बोलने के बाद मैं उसने रॉमिल से आकर के माफी माँगी, मुझे बहुत अच्छा लगा उसने रॉमिल से माफी माँगी उसने अपनी सची दोस्ती दिखाई, उन्दोरों की केमिस्ट्री दिखाई, वखील साब को बहुत बुरा लगा वखील साब ने का मैं जुनजणा गुआने के यांपे नहीं है हूँ, मैं एक वकील हूँ, मैं सब समझता हूँ आज तो उसकी merit पर आगई बात तो उसको थोड़ी बुरी लगी ठीक है चलो अच्छी बात है सोमी ने अपना बहुत courage दिखाया सौरी मांगी बार-बार बहुत अच्छी friendship दिखाया बातरू मेरी हम उसको तीन-चार लोगों ने गलत बोलने कोशिश की पर फिर भी उसने अपनी friendship को प्रूब करते हुए का नहीं मैं रॉमिल के लेन सुनूँगी मैं भी रॉमिल को बोलती हूँ रॉमिल भी मुझको बोलता है मेरी दोस्ती है यह वो है वही पर एक अगले चंग में उसने बोलतावा दिखाया हमे को बोलतावा दिखाया कि वह यह बोले लगी कि आठीके मैं भी इस friendship से बहुर आ गही हूँ बार बार किती बार बोलो कि के वी सुर्भी उसको बोल रहे थे तुम एक तरफा कर रही हो तुम उसके लिए डेडिके करते हुए चपल खाते हुए भी कहने थे यार बिग बॉस हमें ट्रॉफी की जरूरत नहीं हम तो इस चीज के लिए हैं वह अपनी मौबबत दिखाना था वही पर सोमी जब उसमें कहा किया रहे आपका ध्यान वही है वह आपको एक टक घूर रहा है तो आप उनके पास सलि शुरू हो गई, चीजों के लड़ाई हैं ओनी मौब जैसे ही ऑटा दिया महाँ से हुटा थे ऑफ यस बड़ा बबावाल किया हुआ दोस्तों कि वहां पर जसलीन को बोली, जसलीन ने जाकर कि दिपिका जी को का कि इस इस तरह की गंदे-गंदे वर्ड यूस कर रही है और वो चीज भी हमको दिखाई गई कि वो जस तरह से भीएव कर रही थी आगे बढ़ते हैं फिर जैसे ही गेट खुल गया, गेट खुल तो ही सोमी खान ने जबरदस्ती उसको पकड़ा और पकड़ा करकर इसको अंदर नहीं जाने दिया और बाद में गाड़ी में बैखते हुए सोमी को ये भी बोलते हुए दिखाया निकालो उसका बैख निकालो देखते हैं इसको कौन रखता है गेम के अंदर, बाद निकालो साली, मैं बोल रहा हुए अपनी तरफ से, बाद निकालो उसको साली, निकल किया मेरे मुझ से, तो ये सोमी खान के बारे में, नौ कम टू रॉमिल, रॉमिल ने मेगा दादे को गले मिला मेगा को जाकर गले मिलते हुए। बुँछा मेडं हम से नाया जाएक वही पर हो जो जस्लीन उन से कहने लगी मिलब जस्लीन कई न कई है। इस से दिविग में आप मुझे बहुत उनोसेंट लगे थे तो अच्छली उन इनों के बीच में बैठी बैच हॉत योल्स ना शासा कुछ दिखा था इसले चलो न vanity बैसलिन ने भी थोड़ा हॉत अंगछा में दूरों न एक दूरा न Bulba न्या जितनी इंग्विश थी लैफ्ट गेम में established रहने के लिए, गेम के अदर टिके रहने के लिए यह चीज जसलीन ने बोली है, जसलीन को चलो, मतलब सौमी ने वो का, फिर हमको वही चंग दिखाया गया, बिग बॉस के द्वारा है, क्रियेटिव के प्लाम देखो न, कि वहीं सौमी ने उस पे ब्लेम किया, वही करके सब पे चल रहा है, दिपिका जी का बहुत च्छा पाट दिखाया का, जब रोईत और श्री लड़ रहे थे जोड जोड से, तो वहीं पर दिपिका जी ने का, आप बहुत गंदी-गंदी गालियां बोल रहे हैं, गयास प्लीज आप लोग चोप पहचाओ, क्योंकि मैं का हिस्सा नहीं बनना चाती, इस तरह की बाता नहीं देखना चाती, वहीं पर जब जब जसलीम बहुत गंदा-गंदा बोल रहे थी, श्री के साथ बैट करके, जो हमें दिखाया नहीं गया, बट हमें ऐसा फील करवाया गया, कि एकदम से दिपिका जी वहां से उटी है, औ कि आर मैं इस पार्ट का हिस्सा नहीं बन सकती, जिस तरह से आप लोगों के बारे में बाप करते हूं, मैडम, आपको कोई इतना गंदा बोल नहीं पा रहा, इस वैसे आपको उतना पेन नहीं हो रहा, जसलीम को और मेगा जी को जढ़ू मारने वाली समझा जाता है, और कु शायद वोटर्स भी इतने इंफ्लूएंट हो जाएं उनकी बातों से कि वो भी वोट ना खरें, अलाएं कि ये लोग जसलीम को इतना डिजर्विंग खिलाड़ी भी नहीं है, बट कई बार एक बात को सौ बार रिपीट करने से वो सकते ता में परिवर्थे दू जाती है, वो करने की कोशिश की जा रही है रोहित द्वारा, नाओ कम टू रोहित, देखो, मैं रोहित के बारे में दोस्तों इतना सा बोलूँगा, कि उसने श्री को एक लाइन बोली थी, जो मैंने भी, सरफ एक लाइन ही बता रहू हूं, बाकी की बाते बता नहीं रहूं, तेरे को रो मत तेरी दीदी बुला रही है, जा दीदी के पास जा, दीदी के पास जा करके बैठ जा, जा गेम से बार चला जा, बार जाके कूच जा, ऐसे गेर से घर से बार चला जा, मैं आपको बार जाता हूँ, एक practical चीज मुझे बताना, supposed to be, आप मेरे सामने खड़े हो, आप मेरे करता हूँ, कि तेरे को तो मारूँगा, आपका reaction क्या होगा, मैं एक बार भी नहीं कह रहा हूँ, कि श्री सही आदमी है, श्री सबसे गंदा आदमी है, लेकिन आप मुझे एक बात बताओ, ऐसा कहने पे, आपके साथ क्या होगा, नहीं होगा ना कुछ, करोगे ना कुछ, तो जो करोगे, वो सोचो, रोहित को समझ में आ चुका है, कि बुली करो, छेडो, मजे लो लोगों के, ये लोग पंचर हो जाएंगे, दीपक 100% उसके साथ है, इस गेम के अंदर, तो दीपक भी वो कर रहा है, लेकिन मैं आपको एक बार बताता हूँ, दोस्तों, हमाई तर तो दोस्तों, बहुत ज़्यादा क्लियर बात है, कि जैसी संगत राखिये, वैसा ही फल होए, तो इस तरह से होगा, सुर्भी राना, कल तक रॉमिल के, शेड में रहकर के, इस सारी चीज़े करेंगे, अब हम सुर्भी प्या चुके है, अब वो इंडिपेंडेंटली कर रह सेलेब्रिटी इंदा हूस, अदरवाइस, रेस्ट ऑफ और ऑल तो, वो इतने बड़े सेलेब्रिटी है ही नहीं, मैं श्री सांथ की बात नहीं कर रहा है, इसका फेल्डी अलगे, इंड़नों की बात कर रहा हूँ, तो यह बहुत सेफ है अपने गीम पो ले करके, मैं अप् सेले तो एक रियालिटी शो का फॉर्म भरने के बाद में, अगर आपको लगता है कि आप यह करी नहीं सकते, तो सर कोई एपिसोड देख लेते, सीजन देख लेते, यह लोग दिखाते हैं पहले कि एपिसोड भी लोगों को किस-किस तरह की चीज़ें होती है, तो सर अब आ नहीं होने दूंगा, वो नहीं होने दूंगा, इस तरह का मत करो, इस तरह का मत करो, दीपक ब्लाइंडली पहले रॉमिल को करता था, अब उनको फिवर कर रहा है, रो약 का मैं एक परसंट सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, पर दोस्तों, फिलाल रो chronic की गेम चला रहे हैं, अग come to एक मस्ती वाला पार्ट के रॉमिल बैट करके दिपका आयनों सब के साथ में बोल रहा था उस बस के पास में कि ये गंदा है उसने गंदिगी की है मुझे दोगला बोल रहा है जबकि दोगला वो है वो रोहित की बात में आ गया मुझे बहुत बुरा लगा ब्ला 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 उसी इन चल रहा था इतने में दीपक उठा बस से निकला बस से निकलता हुआ गया तो मतलब दीपक ने वो सारी बाते सुनी बट नाव ही इस नाट इंटरस्टेड इन दिफ्रेंक्शिप जो वो डिसाइड कर रहा है अब मैं जसलीम का बैग उठाऊँगा अब मैं दिपिका जी का बैग उठाऊँगा अब मैं ऐसे करूँगा और वो वो सब कुछ कर रहा है तो एक्चुली अब दीपक को किसी की ज़रुत में है और दीपक इतना स्ट्रॉंग प्लियर है कि वो चार लोगों को साथ ले करके घूम रहा है सोमी एक्सपोजड हुई आज किसी तरह से जसलीम और मेगा के पास एक्चुली करने को कुछ ज़्यादा नहीं बचा है तो वो गेम में अपना अंडेट परसंट देती है या फिर अगर वो लोग उनको छेड़ते हैं तो वो बहुत ज़्यादा बोली रॉमिल ने जब रोहित को सर मारा तो वहाँ पर कई लोगों को ऐसा लगा होगा कि रॉमिल ने इंटेंशली मारा रॉमिल ने इंटेंशली सर बिल्कुल नहीं मारा सर गलती से रोहित का टच हुआ रॉमिल के बट वो इतने घुस्से में था कि उसना उसको गलती नहीं समझा सेकंड ओफ सेकंड में आपको समझ में नहीं आता तो उसके एक्शन का रियक्शन देते वे उसने वापस पुश किया जो लोगों को शायद अच्छा बुरा लगा लेकिन रॉमिल ने वो इसले किया क्योंकि उसको लगा इसने मुझे सर मार दिया अब यारी अडाका है उसको लगा यापड़े को मारा हम भी मारो गेम शिरू बही पर दोस्तों एक और चीज दिखाई जब चपल वाली बात दीपक बोल रहे थे कि मैं तो यह चपल जीतने के लिए अधा ट्रॉफिय वी कितरे को जुरत है तो वहां पे बैठा वादूर से रॉमिल ऐसे बोला एभगवान इनकी इच्छान पूरी कर जो जो इनकी इच्छान वह इनकी इच्छान पूरी कर मतलब रॉमिल कहला है कि वही यह चपल जीतने है इसको चपल दे लेवा दो बात कहता हूँ सो यह बात बहुत जदा फणी और मस थी